Hello everyone, this is Rajan. Well guys, इस वीडियो में हम Nifty की एक No LOSS Intraday strategy सीखने वाले हैं। बेसिकली इस वीडियो में हम इंट्राडे एक ऑप्शन सेलिंग स्ट्रेटजी सीखने वाले हैं, जिस स्ट्रेटजी को सीखकर आप ऑप्शन में, Nifty के ऑप्शन में, यानी उसके ऑप्शंस को सेल करके आप एक अच्छा पैसा बना सकते हो। और सबसे अच्छी बात यह है इस स्ट्रेटजी की कि इस स्ट्रेटजी में लॉस के चांसेस जो है ना, एक बिगिनर्स के लिए जो होता है ना, लॉस काफ़ी जो होता है एक पेनफुल चीज़ होती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो ये इस स्ट्रेटजी की एक अच्छी खास बात है कि ये स्ट्रेटजी यूज़ करके ना जो लॉसेस के चांसेस होते हैं वो zero point zero one one percent के बराबर होते हैं। ठीक है, ये स्ट्रेटजी को मैंने बैक टेस्ट किया है, ट्रेड लिया है, बेसिकली वो पेपर ट्रेड लिया है, लेकिन प्रॉपर मैंने ट्रेड लिया है, टाइमिंग उसकी है, आपको सारी चीज़ें दिखाऊंगा कि किस टाइम पे मैंने लिया है, स्ट्रेटजी में किन किन चीज़ों का आपको यूज़ करना है, ट्रेड लेते वक्त कितना कैपिटल आपको चाहिए इस ऑप्शन। देखो अब ऑप्शन सेलिंग बेसिकली बहुत सारे लोग इसलिए नहीं करते क्योंकि उसमें कैपिटल जो होता है काफ़ी ज़्यादा लगता है। तो ये भी आपको बताऊंगा कि आपको कैपिटल कितना लगने वाला है, मिनिमम कैपिटल आपको बताऊंगा कि मिनिमम टू मिनिमम कैपिटल में आप इस स्ट्रेटजी को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और जब आप इस स्ट्रेटजी को यूज़ करते हैं तो आपकी विनिंग प्रोबेबिलिटीज़ होती है वो काफ़ी हाई हो जाती है, क्योंकि ये एक one of the best intraday option selling strategy है जिसमें Nifty में आप ट्रेड करके एक अच्छा खासा खासा जो पैसा है मार्केट से आप बना सकते हो। तो ये मैंने ट्रेड लिया था, मैं सारी चीज़ें बताऊंगा कब लिया था, कब इसको मैंने प्रॉफिट बुक किया, किस सिनेरियो को आपको देखना है मार्केट में जब बनता है उसके बेसिस पे आपको ट्रेड लेना है। तो सारी चीज़ें दिख-, दिखाऊंगा आपको, चार्ट से दिखाऊंगा, प्राइस दिखाऊंगा, ऑप्शन के चार्ट दिखाऊंगा, सारी चीज़ें दिखाएंगे। तो वीडियो हो सकता है थोड़ी सी बड़ी हो, लेकिन ये सिर्फ इस एक वीडियो को देखकर अगर आप अभी तक ढूंढ रहे हो कि कोई ऐसी स्ट्रेटजी मिल जाए जिससे यूज़ करके आप ऑप्शन ट्रेडिंग से पैसे बना लो और जिसमें लॉसेस के चांसेस सबसे कम हो, तो बेसिकली आप इस स्ट्रेटजी को यूज़ कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक देखो अगर आप कुछ सीखना चाहते हो तो, अदरवाइज़ आप इस वीडियो को यहीं स्किप करके जा सकते हो। अगर आप सिर्फ शॉर्टकट देखने के लिए आए हो, इस वीडियो पे क्लिक किए हो, तो बेशक आप इस वीडियो को यहीं पे स्किप करके जा सकते हो। लेकिन ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, काफ़ी कुछ जो है आपको सीखने को इस वीडियो से मिलने वाला है। ठीक है, तो ये जो ट्रेड लिया था, अब आपको जो डेट दिख रही होगी यहाँ पे, ये जो ट्रेड मैंने लिया था पहले वो बता देता हूँ। ये उनतीस अगस्त को लिया था, टाइमिंग यहाँ पे दिख रही है आपको दस बज के चौबीस मिनट। और अब उन लोगों को बता दो जिसको ये जो प्लेटफॉर्म दिख रहा है, ये जो स्क्रीन आपको दिख रही है, ये ऑप्स्ट्रा ऑप्शन एनालिटिक्स की स्क्रीन है जिस पे आप वहीं पर ट्रेड भी कर सकते हो। आपको ये स्ट्रेटजी है ऑप्शन की, उसे आप यहाँ पे बैक टेस्ट कर सकते हो। ठीक है, तो सारी चीज़ें हम देखेंगे, हम चार्ट पे भी चल के देखेंगे, Nifty बैंक Nifty के चार्ट पे भी देखेंगे। और मैंने कुछ स्क्रीनशॉट्स लिए हैं, ठीक है, स्क्रीनशॉट्स भी लिए हैं उन ऑप्शंस के, क्योंकि एक्सपायरी के बाद उन ऑप्शंस का चार्ट खोलना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, तो मैंने पहले ही उनके स्क्रीनशॉट भी ले लिए हैं। ठीक है, तो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं इस ऑप्स्ट्रा ऑप्शन एनालिटिक्स की, ये जो आपको दिख रहा है, तो अगर मैं सब चीज़ें बता दूँ आपको यहाँ पे, तो उनतीस अगस्त को ये ट्रेड लिया गया था, दस बज के चौबीस मिनट पर ऑर्डर ये प्लेस्ड किया गया था। इसमें किया क्या है वो भी समझ लो आप। देखो इसमें Nifty के मैंने दो ऑप्शन को मैंने सेल किया है, ठीक है, सेल किया है। आपको बताता हूँ कैपिटल भी कितना लगा वो भी आपको बताऊंगा, और एक एक लॉट, ठीक है।
एक एक लॉट कैपिटल में, एक एक लॉट जो है मैंने ऑप्शन यहाँ पर सेल किया है। Nifty का जो जो एक्सपायरी थी हमारी लास्ट थर्स इकतीस अगस्त की एक्सपायरी थी थर्सडे की, ट्यूसडे को मैंने ये ट्रेड लिया था, यानी दो दिन पहले एक्सपायरी से ट्रेड लिया था। एक मैंने सेल किया था 19,400 का कॉल। अब क्यों किया था ये भी बताऊंगा। देखो 19,400 का स्ट्राइक प्राइस चूज़ करना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो 19,400 का स्ट्राइक प्राइस क्यों चूज़ किया और नीचे की तरफ मैंने सेल किया था 19,200 का पुट। तो वो इसे No LOSS Intraday strategy इसलिए कहते हैं, Nifty no loss intraday strategy इसलिए कर, कहते हैं क्योंकि इसमें हम पुट एंड कॉल दोनों ही सेल करते हैं, जिससे हमारी जो पोजीशन होती है वो हैज हो जाती है और इसमें लॉसेज होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। अगर आप सिर्फ सिंगल साइड यानी नेक्ड ऑप्शन बाय या फिर सेल करते हो ना, तो उसमें लॉस होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। और इस तरह की स्ट्रेटजी में क्या होता है ना, अगर आप दोनों चीज़ें सेल करते हो तो उससे एक फ़ायदा होता है कि मार्केट अगर ऊपर भी जाती है तब भी आपको दूसरा वाला जो है पेयर वो आपको प्रॉफिट देता है, और अगर नीचे गिरती है तो फिर ये वाला पेयर, पेयर जो है यानी ये वाला जो ऑप्शन है वो आपको पैसे जो है बना के दे देता है और आपके लॉस को कवर कर जाता है। ये सबसे अच्छी बात है। अभी इस स्ट्रेटजी में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो चाहिए आपको पेशेंस। पेशेंस के साथ बैठना पड़ेगा। ऑप्शन सेलिंग से पैसे बनते हैं, डेफिनेटली बनते हैं। जो टोटल प्रॉफिट इसमें बना है एक लॉट पे वो है छब्बीस सौ तीस रुपये। देखो ऑप्शन सेलिंग में सेफ पैसा बनेगा लेकिन लिमिटेड बनेगा, कम बनेगा। ऑप्शन बाइंग में आपको क्विक पैसा दिखेगा, तुरंत बनेगा, बड़ा बनेगा, लेकिन जो उसमें लॉस जब होता है ना तो वो उतना ही जल्दी होता है, उतना ही बड़ा होता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर आप बिजनेस की तरह ऑप्शन ट्रेडिंग को लेना चाहते हो तो आप इस स्ट्रेटजी को यूज़ कर सकते हो। ये उन लोगों के लिए है जिनके पास कैपिटल एक से डेढ़ लाख रुपए का है। देखो इसमें कैपिटल बता दूं तो कैपिटल जो इसमें आपको लगेगा लगभग एक लाख तीस हज़ार के आसपास का कैपिटल लगेगा, ठीक है। दोनों ये जब आप सेल करोगे तो एक लाख तीस हज़ार का कैपिटल इसमें आपका लगेगा, जिसमें आप एक लॉट में जो है ट्रेड कर सकते हो और दो, दो दिन, दो से तीन दिन में आपका ये पैसा बन सकता है, ठीक है। दो दिन मान लो, मैंने थोड़ा सा पहले ले लिया इसलिए क्योंकि मेरे को बैक टेस्ट करना था इस चीज़ को। तो ये मैंने सेल किया था, जो कॉल को मैंने सेल किया था वो इकतीस रुपये पे किया था और पुट को मैंने सेल किया था लगभग इक्कीस रुपये पे। तो जो मेरा टोटल सेलिंग प्राइस हुआ लगभग बावन रुपये के आसपास हुआ, यानी बावन रुपये पे मैंने सेल किया, ठीक है। थोड़ा सा अगर कंफ्यूज हो तो वीडियो को पॉज करके रिमाइंड करके दोबारा देखना। अब देखो जो एक्सपायरी होती है ना, तो एक जो इसमें ऑप्शन सेलर को जो हेल्प करती है सबसे ज़्यादा चीज़ वो होती है थीटा टी के, टाइम वैल्यू, ठीक है, टाइम वैल्यू। अब जब एक्सपायरी हुई तो देखो ये ऑप्शंस की वैल्यू कितनी होगी, एक पंद्रह पैसे का हो गया, एक बीस पैसे का हो गया, यानी मेरे को एक ज़बरदस्त पैसा बना इस वाले में लगभग पंद्रह सौ पचहत्तर रुपये का और इस वाले में लगभग एक हज़ार पचपन रुपये का, टोटल छब्बीस सौ तीस रुपये का इसमें पैसा बना, ठीक है। तो ये तो हुई ट्रेड की। अब हम इसको चार्ट पे समझते हैं कि चार्ट पे आपको क्या चीज़ें देखनी है इस स्ट्रेटजी को यूज़ करते वक्त, ठीक है। तो वो चीज़ें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये मैंने ट्रेड बनाया और आपको इसमें बताऊंगा किस तरीके से आप इस चीज़ को बैक टेस्ट कर सकते हो, किस तरीके से आप ये ट्रेड जो है क्रिएट कर सकते हो। अगर आप पेपर ट्रेड करना चाहते हो वो भी मैं बताऊंगा इसमें लास्ट में।
तो दस बज के चौबीस मिनट पे उनतीस अगस्त को ये ट्रेड लिया गया। तो हम चार्ट पे चलते हैं, ठीक है। दस अगस्त का चार्ट ये है। मैं क्या करता हूँ, इसको पाँच मिनट का टाइम फ्रेम कन्वर्ट करता हूँ एंड चाहे हम डायरेक्ट ट्रेडिंग व्यू पे चलते हैं। ट्रेडिंग व्यू पे यहाँ पे ये ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है Nifty का, दस बज के चौबीस मिनट पे या, और ये हमारा उनतीस अगस्त ट्यूसडे मंगलवार का चार्ट है। दस बज के ये हमारा कैंडल है जिसमें मैंने ट्रेड लिया था, ठीक है। ये वाली कैंडल है नीचे की तरफ आपको दिख रही है, इस वाली कैंडल पे मैंने जाके वो ट्रेड लिया था जिसमें मैंने उन्नीस हज़ार चार सौ, यहाँ है ये उन्नीस हज़ार चार सौ, ये रहा, ठीक है। उस टाइम इसका सी मैंने सेल किया था और नीचे की तरफ जो उन्नीस हज़ार दो सौ है, ठीक है, मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ ताकि दोनों ही चीज़ें दिखें आपको। और मैं क्या करता हूँ ना, दोनों का ना एक लाइन खींच देता हूँ ताकि हमें क्लियर पता चले और हमें ये समझ में आए कि जो ये स्ट्रेटजी है किस तरीके से काम करती है। मैं सारी चीज़ें हटा देता हूँ और दोबारा यहाँ पर हम एक लगाते हैं। एक ये उन्नीस हज़ार चार सौ का कॉल सेल किया गया था और नीचे की तरफ उन्नीस हज़ार दो सौ का पुट सेल किया गया था, ठीक है। यहाँ पे है ये। अभी कब सेल किया गया था, जब प्राइस जो है, देखो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट यही चीज़ है जो ध्यान नहीं देते। देखो ऑप्शन सेलिंग बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन क्या सभी लोग पैसे बनाते हैं? नहीं बनता है पैसा, ठीक है। अभी इस वाले कैंडल में सेल किया गया जब उन्नीस हज़ार चार सौ का कॉल और उन्नीस हज़ार दो सौ का पुट। अब यहाँ पे सेल किया क्यों किया गया, उस स्ट्रेटजी को आप समझो पहले चीज़। देखो इस दिन मार्केट की गैप अप ओपनिंग हुई, गैप अप ओपन होते ही इतनी बड़ी रेड कैंडल बनी, डेफिनेटली यहाँ पे सेलर थे, ठीक है। तो ऊपर अब बहुत सारे जो सेलर थे वो क्रिएट हो चुके थे। और नीचे की तरफ अगर आप देखोगे, ठीक है, नीचे की तरफ अगर आप यहाँ पे चेक करोगे एक चीज़, ये जो एरिया था हमारा, ये जो एरिया था जहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट लिया था, अब मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस बना लिया, मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट बना लिया, तो डेफिनेटली इसके नीचे का पुट सेल करना और इसके ऊपर का कॉल सेल करना काफ़ी सेफ साइड होता है। मैं इसलिए इसको no loss intraday strategy कह रहा हूँ, क्योंकि जब भी आप कोई स्ट्राइक प्राइस चूज़ करते हो वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रोल जो है प्ले करता है आपकी स्ट्रेटजी में। तो अगर आप गलत स्ट्रेटजी चूज़ कर लेते हैं, मान लो आप 300 और यहाँ पे ये भी यहाँ पे 300, यहाँ पे लगभग 400 या फिर 350 इसका स्ट्राइक प्राइस चूज़ करते हो तो शायद आपका लॉस भी हो सकता था, ठीक है, इंट्राडे के दौरान। लेकिन स्ट्राइक प्राइस चूज़ करने का मकसद ये था कि यहाँ पर मार्केट ने रेजिस्टेंस क्रिएट किया है तो नो डाउट ये एक सेफ स्ट्राइक प्राइस हो गया और यहाँ पे मार्केट का सपोर्ट है। तो अगर मार्केट मान लो नीचे भी आती, देखो अब इतना इतनी बड़ी रेड कैंडल के बाद अचानक मार्केट ऊपर चली जाए, ये थोड़ा सा इम्पॉसिबल सा है, थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा मार्केट के लिए ऊपर जाना। तो अगर मार्केट नीचे भी आती है तो यहाँ से बाउंस बैक करेगी, तो इतने में हमारा काम हो जाएगा, प्रीमियम जो है काफ़ी तेज़ी से डीके हो जाएगा और उसमें हमारा पैसा बन जाएगा। और एग्जैक्ट मार्केट ने किया भी, लेकिन नेक्स्ट डे मार्केट ने इसकी गैप अप ओपनिंग भी दी। यहाँ पे अगर आप देखोगे नेक्स्ट डे तीस अगस्त को गैप अप ओपनिंग दी, लेकिन मार्केट ऊपर रेजिस्टेंस फेस करती रही। अब इसके पीछे एक साइकोलॉजी है, एक पॉइंट है जिसमें मैं बैठा था। अगर मैं इसका स्क्रीनशॉट भी दिखाऊं, ठीक है, मैं इसका स्क्रीनशॉट दिखाता हूं ऑप्शंस के, तो ये पुट का चार्ट है, ठीक है, जो उन्नीस हज़ार दो सौ का पुट है ये उसका चार्ट है। यहाँ पे आठ रुपये से ये वाला था, हाँ यहाँ पे कहीं पे था ये ऑप्शन उस टाइम बाईस पच्चीस के आसपास, यहाँ पे इस कैंड इसमें सेल किया गया था, ये यहाँ पे था ये प्राइस। स्लो एंड स्टडी नीचे आया और नेक्स्ट डे तो ये पूरी तरह से लगभग तीन रुपये के आसपास आ गया, ठीक है। अब इसके कॉल का चार्ट दिखाऊं तो ये Nifty का चार्ट है उस दिन का। तो Nifty के चार्ट में अगर आप देखोगे तो उस टाइम ये डेट लगभग है हमारी बीस अगस्त की डेट है, बीस अगस्त का चार्ट है ये वाला Nifty का। जब Nifty गैप अप ओपन हुई एंड then वो नीचे की तरफ आना शुरू हुई, उस टाइम जो कॉल की वैल्यू थी, ये देखो कॉल की वैल्यू थी उस टाइम तेईस रुपये पे थी, ये इकतीस पे मैंने सेल करी थी, ठीक है, इकतीस पे सेल करी थी और ये बाईस रुपये पे सेल करी थी। तो उस दिन भी प्रॉफिट बन रहा था, मैं थोड़ा सा वेट किया था। देखो ऑप्शन सेलिंग में ये जो मूवमेंट बनती है ना मार्केट में साइड वाइज, ये आपको अच्छा खासा पैसा बना के दे दे जाती है, ठीक है। खैर मेरी पोजीशन हैज थी नीचे की तरफ से भी और ऊपर की तरफ से भी। तो ये Nifty का चार्ट था और ये उस टाइम प्रॉफिट चल रहा था लगभग बारह सौ संतानवे रुपये का। कॉल साइड में उस टाइम प्रॉफिट चल रहा था यहाँ पे चार सौ सत्ताईस रुपये का और पुट साइड में प्रॉफिट चल रहा था आठ सौ सत्तर का, यानी दोनों में ही प्रॉफिट चल रहा था। एक तेईस रुपये का ऑप्शन चल रहा था जो कि इकतीस में सेल किया था और इक्कीस वाले को जो मैंने सेल किया था वो चार रुपये के आसपास चल रहा था। तो दोनों में ही प्रॉफिट हो रहा था। ये समझना ज़रूरी है आपको जब कभी भी आप स्ट्राइक प्राइस चूज़ करते हो, ठीक है। और इसके कॉल का चार्ट दिखा दो, हाँ ये कॉल का चार्ट है। देखो कॉल जो था ये कहाँ तक गया था, ऊपर सिक्सटी एट तक भी गया था, ये ये दिख रहा है आपको सिक्सटी एट तक गया था। तो उस टाइम शायद, और उस टाइम जो पुट की वैल्यू थी लगभग तीन चार रुपये के आसपास थी बीच में। तो ये जो सिक्सटी एट गया था, अगर आप होते तो पैनिक में आप यहाँ पे एग्जिट कर जाते, क्योंकि कॉल साइड में आपका लगभग लगभग इकतीस पे आपने सेल किया और तीस रुपये इंटू फिफ्टी, ठीक है, थर्टी इंटू फिफ्टी हमारे पंद्रह सौ रुपये का हो जाता है यहाँ पे। तो उस टाइम लगभग माइनस फाइव हंड्रेड के आसपास का लॉस भी चल रहा था। अब ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मैंने इस चीज़ को होल्ड क्यों किया, क्योंकि मुझे पता था कि मार्केट में जब भी गैप अप ओपनिंग होती है, ठीक है, मार्केट में अगर गैप अप ओपनिंग हो जाए एक सेल साइड के बाद, अगर मार्केट गैप अप ओपन हो रहा है एंड मार्केट इस तरीके से साइडवेज, जो साइडवेज मार्केट क्रिएट कर रहा है चार्ट पे, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं ट्रैप किया जा रहा है बायर्स को और मार्केट वापस नीचे की तरफ मूवमेंट कर सकती है। तो इस चीज़ को मैंने होल्ड किया एंड मार्केट वापस नीचे आई और जो इसमें जो अड़सठ रुपये का ऑप्शन था उसी दिन गिर कर ये लगभग बाईस रुपये से भी नीचे चला गया, यानी जो मैंने सेल किया था उसी रेट से भी नीचे चला गया, ठीक है। और फिर ये जो था लगभग इसकी क्लोजिंग जो हुई, जब एक्सपायरी हुई, एक्सपायरी के दिन लगभग ये पंद्रह पैसे पे इसकी क्लोजिंग हुई। तो इसमें जो आपको चीज़ ध्यान देनी है, सबसे पहली जो चीज़ ध्यान देनी है, जब भी आप कोई ऑप्शन सेल कर रहे हो, आप ये देखो कि उस अगर मार्केट के ऊपर मान लो मार्केट जो है प्राइस यहाँ पे मूवमेंट कर रहा है और इसके ऊपर कोई रेजिस्टेंस एरिया है एंड then काफ़ी नीचे जो है सपोर्ट एरिया है, सपोर्ट एरिया के नीचे का कोई स्ट्राइक प्राइस आपको देखना है एंड रेजिस्टेंस एरिया के ऊपर का कोई स्ट्राइक प्राइस चुन रहा है। अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपका प्रीमियम भी अच्छा खासा होना चाहिए ताकि जब वो डीके हो तो उसका अच्छा पैसा बने। अगर आप Friday to Monday to Tuesday Monday तक अगर आप देखोगे तो प्रीमियम काफ़ी हाई होते हैं, near at out of the money के, ठीक है, थोड़ा सा near out of the money है।
अगर ज़्यादा आउट ऑफ द मनी जाओगे तो प्रीमियम काफ़ी कम होगा, तो प्रॉफिट भी उतना ही लिमिटेड हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप एक्सपायरी के आसपास यानी एक या दो दिन रह रहे हैं और मार्केट में कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बन रहा है कि मार्केट किसी लेवल के बीचों बीच ट्रेड कर रहा है और ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस एरिया है, तो उसके हल्का सा ऊपर का आप स्ट्राइक प्राइस चूज़ करो कॉल के लिए, और थोड़ा सा नीचे का किसी सपोर्ट एरिया के थोड़ा सा नीचे का जो है पुट साइड का आप जो है लेवल चूज़ कर सकते हो। अब इसमें एक दूसरा तरीका ये है कि अगर मान लो किसी लैग में आपका प्रॉफिट बन गया, मान लो आपने तीस पे सेल किया और वो अचानक दस रुपये पे आ गया उसी दिन या पाँच रुपये पे आ गया, तो आप उस लैग को निकाल सकते हो और दूसरी तरफ आप बैठे रह सकते हो, उसमें एक अच्छा खासा पैसा भी बन सकता है। तो ये एडजस्टमेंट का खैर ये सीन होता है, तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, लेकिन आप इस सिंपल स्ट्रेटजी को यूज़ कर सकते हो। अब देखो इसको आप बैक टेस्ट किस तरीके से कर सकते हो वो समझ लो। देखो करना क्या है आपको, आपको इस वेबसाइट पे जाना है, ऑप्स्ट्रा एनालिटिक्स वेबसाइट पे जाना है एंड आपको ये जो दिख रहा है ऑप्शन का सेक्शन, इसमें आपको ये स्ट्रेटजी बिल्डर पे जाना है और जो भी स्ट्राइक प्राइस आपको चुनना है, मान लो Nifty में आपको ट्रेड करना है तो Nifty रखो, यहाँ पे बैंक Nifty, फिर Nifty, सारी चीज़ें हैं। मान लो Nifty में आपने लिया और यहाँ पे मान लो ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको एक्सपायरी देखनी है, नेक्स्ट एक्सपायरी जो भी होगी वो एक्सपायरी आपको लेनी है। मान लो सात सितंबर की आपने एक्सपायरी ले ली और यहाँ पे वो स्ट्राइक प्राइस आपको चूज़ करना है। तो यहाँ से स्ट्राइक प्राइस मान लो मैं कॉल की कोई स्ट्राइक प्राइस ले लेता हूँ उन्नीस हज़ार, मान लो हम उन्नीस हज़ार पाँच सौ का एक स्ट्राइक प्राइस ले लेता हूँ और जो भी चाहिए यहाँ पे कॉल एंड पुट जिसको भी सेल करना है वो सिलेक्ट करके यहाँ क्वांटिटी और यहाँ पे सेल का करके यहाँ पे ऐड बस पोजीशन आपको कर देना है, सिंपल सा। जब आप ऐड पोजीशन करोगे तो इसके बारे में टोटल डिटेल आ जाएगी कि क्या मैक्सिमम प्रॉफिट बन सकता है इस ऑप्शन में, उसकी वैल्यू क्या है एंड क्या लिमिटेड लॉस है, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। और इसको आपको यहाँ से सेव कर देना है। जब आप यहाँ पे सेव पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा real portfolio, paper portfolio and custom portfolio. तो आपको इसको पेपर पोर्टफोलियो के अंदर करके बस जस्ट सेव करना है। जब आप सेव कर दोगे, अब आपको जब चेक करना है कि आपने जो ट्रेड लिया है वो कहाँ से चेक करना है, तो पोर्टफोलियो में जाना है आपको, देन पेपर पोर्टफोलियो में, वहाँ पे आपको इस तरह की पोजीशन दिखेगी जब वो जो ट्रेड आपने लिया होगा, ठीक है। तो इससे आप बैक टेस्ट कर सकते हो, डिफरेंट टाइप की आप स्ट्रेटजी चेक कर सकते हो और इस स्ट्रेटजी को आप चेक कर सकते हो अगर आप एक ऑप्शन सेलिंग करके जो है पैसे बनाना चाहते हो। देखो ऑप्शन सेलिंग से नो डाउट पैसे बनता है, सेफ पैसा बनता है। एक होता है पेस पैसे बनना, एक होता है सेव पैसे बनना, यानी आपके कैपिटल को बिना रिस्क में डाल के पैसे बनना। तो आप जो है इन स्ट्रेटजी का यूज़ कर सकते हो। हाँ, एक बस एक जो है इसमें जो नेगेटिव पॉइंट है ऑप्शन सेलिंग में वो ये है कि अगर बाई चांस मार्केट में कोई न्यूज़ आ जाए, मार्केट इस तरीके से शॉर्ट अप हो जाए या इस तरीके से पैनिक सेलिंग में गिर जाए, तो ही एक चांस होता है कि थोड़ा सा लॉस हो। लेकिन उस केस में भी आपको एक जो है ना फिक्स्ड लॉस होगा, चाहे आप उस चीज़ को निकाल सकते हो, उस ऑप्शन को आप वहीं पे स्क्वायर ऑफ कर सकते हो, तो ये आप बेनिफिट इसमें उठा सकते हो। दूसरी जो चीज़ है इसमें वो जो एक नेगेटिव पॉइंट है वो ये है कि इसमें आपको थोड़ा सा वेट करना होता है, पेशेंस के साथ बैठना होता है। अगर आप सोचो कि लेते ही आपको प्रॉफिट बनने लग जाएगा तो नहीं, ऑप्शन सेलिंग में ऐसा नहीं है। ऑप्शन सेलिंग जो होता है वो स्लो प्रोसेस होता है, लेकिन सेफ साइड इसमें पैसे बनते हैं। तो आप ये चीज़ को बैक टेस्ट करना। और भी बहुत सारी स्ट्रेटजी हैं ऑप्शन सेलिंग पे भी, तो उनको भी मैं कोशिश करूँगा बैक टेस्ट कर। देखो ये चीज़ ना मैंने बैक टेस्ट करी, इस वीडियो को बनाने के पीछे पहले मैंने दो तीन दिन मार्केट को दिया है, फिर ये जाके रिकॉर्ड हुए सारी चीज़ें, देन मैं आप लोगों के साथ इस चीज़ को आज शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो इससे रिलेटेड अभी भी कोई डाउट रहता है या मेरे से कुछ पॉइंट छूट जाते हैं, छूट गया हो तो आप मुझे कमेंट करके बता देना, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। और, और भी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। So okay guys, we will meet in next video, till then good bye.